Rahul Vaidya ने लगाई JasmineBhasin अपनी दोस्त और RubinaDilaik अपनी दुश्मन के बीच तीली, माचिस, आग, बम, धमाका, जो भी आप बोलो। और उसके बाद जैस्मिन ने आ, उस तीली पर आग बबूला हो करके रुबीना पर लगा दिया एक बड़ा इल्जाम। क्या है पूरी खबर आपको बताऊंगी इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। मैं हूं आपके होस्ट और दोस्त सरिता। तो दरअसल ये बात ये दो इंसिडेंट से हुए। एक तो ये एक्चुअली, अ, डाइनिंग एरिया जो है वहां पर जैस्मिन सफाई कर रही थी, तब ये इंसिडेंट हुआ और बाद में रुबीना ने अभिनव को बताया। तो वो दो क्लिप्स में पूरा ये, अ, मुद्दा समझ में आया। रुबीना ने कहा कि जैस, अ, अ, राहुल ने कहा मस्ती कर रहा हूं, मैं यूं चढ़ा रहा हूं, और उसने कहा कि, अ, जितने भी कैप्टन अब तक आए तो एली का अपना कहना था कि, कि कविता के अलावा सब अच्छे थे कैप्टन्स। Rahul Vaidya ने कहा कि जैस्मिन से अच्छी कैप्टन रुबीना थी क्योंकि उसने सबको पर्क्स दिए, सबको, अ, चीजें दी, सामान दिया। इस पर जैस्मिन ने कहा मुझे किसी को कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ी, मुझे तो लोगों ने यूं ही सपोर्ट किया, सब बहुत अच्छे थे, मेरी कैप्टनसी बहुत अच्छी थी, मुझे किसी को लालच और सामान देने की जरूरत नहीं पड़ी। इनडायरेक्टली उन्होंने कहा कि तुमने सामान दिया रुबीना को, कि तुमने लालच दे के लोगों से अपनी कैप्टनसी अच्छी कराई। रुबीना की कैप्टनसी में पंगा हुआ ही नहीं, कैप्टनसी स्मूथली बीत गई। रुबीना ने कहा किसी कमाई हुई चीजों का पर्क्स, ये मतलब इस तरह का छोटे शब्दों का नाम मत लो, छोटा मत करो, क्योंकि अपनी कमाई हुई चीजें दी जो उनके पास थी चीजें, यूं नहीं कि मतलब, अ, खैरात बांट दी। तो जैस्मिन ने कहा हाँ वही पर्क्स वगैरह जो भी है वही। तो ये कहीं ना कहीं <clears throat> आ, उसके बाद फिर राहुल ने कहा तो अब ये दीदी वाली फीलिंग नहीं ला रही हो। राहुल फिर तीली लगाने लगा और, अ, लालच दिया। ये जैस्मिन ने कहा कि आपने लालच देकर काम करवाया ताकि आपकी कैप्टनसी अच्छी हो। और बहस हुई, जैस्मिन झाड़ू लगा रही थी, उनका मुंह नीचे था, एक्सप्रेशन थे। रुबीना किचन में कुछ बना रही थी और Rahul Vaidya डाइनिंग टेबल पर बैठे खा रहे थे। और Rahul Vaidya ने बाद में ये भी कहा कि अभी मेरा मूड अच्छा है, मैं ज़्यादा लड़ने के मूड में नहीं हूँ। यानी Rahul Vaidya तीली तो उन्होंने लगा दी, लेकिन उनका मूड थोड़ा अच्छा वाला था, तो वो लड़ने वाले, वो जो एनर्जेटिक स्पेशल मूड में आते हैं, जब रुबीना से लड़ना होता है तो वो एक अलग मूड होता है उनका, वो उनकी स्ट्रैटेजी है, तो वो उस मूड में नहीं थे। लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि रुबीना और जैस्मिन के बीच अगर आग लगाना है काम कोई सबसे ज़्यादा करता है तो वो Rahul Vaidya है। Rahul Vaidya वो हैं जो कंटेंट डिराइव, डिराइव करते हैं खुद का जैस्मिन और रुबीना के बीच मुद्दे ला करके, और हमेशा वो सक्सेसफुल रहे हैं। वो कंटेंट सब सामने आए हैं, उनको उनका फ़ायदा भी मिला है और वो चीज़ें, वो बातें जो है बैक ऑफ द माइंड दोनों के रही हैं और वो मुद्दा बनी है। बहरहाल आप क्या सोचते हैं इस बारे में? एक बार फिर तिली लगाने के बारे में, राहुल वैद्य की स्ट्रैटेजी के बारे में, रुबीना की कैप्टनसी के बारे में और जैस्मिन के इस इल्ज़ाम के बारे में कि रुबीना ने लालच देकर काम कराया, जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और सब्सक्राइब नहीं किया है तो बस बहुत अच्छा वक्त है, इसी वक्त कर लीजिए। मुलाकात होगी आपसे यहीं पर अगले वीडियो में। फिलहाल दीजिए इजाजत।